Hello traders, welcome back to my channel Equity Star. Traders, आज की इस video में सबसे पहले हम लोग banknifty के यहाँ पे मोमेंटम को देखेंगे। Hello traders, welcome back to my channel Equity Star. Traders, आज की इस video में सबसे पहले banknifty, इसके बाद हम लोग nifty के एनालिसिस को यहाँ पे देखने वाले हैं। आज आप लोग ने देखा होगा banknifty का expiry था, जहां पे मार्केट ने मुझे टू टाइम्स ट्रैप किया और मैं ओवरऑल आज जो है ना जैसे तैसे करके फोर्टी समथिंग थाउजेंड जो है ना मैंने प्रॉफिट ग्रीन में क्लोज किया है। आपको बिलीव नहीं होगा, टू लाख प्लस, यानी कि टू लाख प्लस आज मैंने माइनस में था मार्केट ओपन होते होते। उसका रीजन क्या है, क्या मैंने गलतियां कहता वो देखो। मार्केट यहाँ पे क्लोजिंग था कल के अकॉर्डिंग, आज मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ और मैंने क्या किया, जैसा मेरा आदत है नौ बज के पंद्रह सोलह सत्रह मिनट पे मैं ट्रेड इंटर कर देता हूँ। तो मार्केट मैंने यहाँ पे मार्केट था, मैं ट्रेड इंटर कर दिया और इसके ब्रेकडाउन का वेट नहीं किया। इसीलिए मैं बोलता हूं बिगनर्स हो तो प्रॉपरली मार्केट को फॉलो करो। अगर यहां पे ओपन हो रहा है तो हमारे लिए फोर्टी सेवन थाउजेंड काफी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। इसके नीचे ब्रेकडाउन करता तो यहां पे हमारे लिए एक परफेक्ट लेवल क्रिएट होता डाउन साइड के लिए। लेकिन मैंने ये गलतियां किया और मुझे टू लाख का जो है ना यहाँ पे नुकसान लेना पड़ा। सिंगल कैंडल टू लाख, मेरा स्टॉप लॉस बहुत कम था, लेकिन ये कैंडल का फ्लक्चुएशन इतना बड़ा था, सबको पता होगा कि ये कितना बड़ा कैंडल रिजेक्शन इस सपोर्ट लेवल से दिया था। Forty seven thousand major level था, साइकोलॉजिकल लेवल था, तो इसीलिए इतना बड़ा रिजेक्शन यहां से देखने को मिला। ये इजीली ब्रेकडाउन होता भी नहीं। मैंने ये गलतियां किया, आप लोग कभी भी मत करना, ब्रेकआउट ब्रेकडाउन का वेट जरूर करें। और यहाँ पे जैसे मैंने लॉस किया, इसके बाद देखो जब इतना बड़ा कैंडल यहाँ से रिजेक्शन दिया, वो भी मेजर सपोर्ट से, तो मुझे पता था कि कुछ ना कुछ रिकवर करेगा। तो मैंने सी साइड का यहाँ पे एक पोजीशन अगेन बनाया और वो सी को लगभग इस लेवल तक मैंने ट्रायल करके रखा था। लेकिन यहाँ पर लास्टली जब मार्केट आया तो एग्जैक्टली यहाँ से यहाँ तक में मैं एग्जिट ही कर गया। और फिर से देखो वो लेवल जो है ना मार्केट का, देखो डीके करके यहीं पे आ गया। अब मैं इसके बाद अभी जो ट्रैप हुआ हूं वो देखो कैसे हुआ हूं। जब मार्केट यहां पे टू टाइम्स ऐसे करके आ गया, कोई बहुत लोग तो यहां पे इस वाले एम पैटर्न के अकॉर्डिंग एंट्री बना लिया होगा यहां पे, ठीक है, लेकिन मैं तो यहां पे नहीं बनाया। मैं ट्रैप हुआ जब अगेन यहां से आने लगा और यहां पर मैंने एक सी का कॉल लिया था, यहां पे लिया था, इसलिए कि मुझे लगा कि ये वाला रेड कैंडल रिट्रेस हो चुका है, अगर मार्केट को ऊपर जाना होगा तो मैंने यहां पे लिया। लेकिन लास्टली देखिए मार्केट यहां पे कहीं गया ही नहीं, मतलब इसी रेंज में मोमेंटम करने लगा। ओवरऑल तो ऐसे भी मार्केट वोलेटाइल ही है, पूरा रेंज मोमेंटम ही हुआ है। तो यहां पे मेरा प्रीमियम क्या हुआ, डीके होके लास्ट टाइम में हमको यहां पे लॉस कर दिया। और लॉस किया, पहले प्रॉफिट जो मेरा था रिकवर करके वो ninety eight thousand ninety nine thousand था, ठीक है। अब ninety eight ninety nine thousand मतलब अप्रोक्सीमेटली वन लाख का प्रॉफिट था और यहां पे लगभग हमारा फोर्टी टू फिफ्टी थाउजेंड का प्रॉफिट खत्म हो गया सेकेंड टाइम जब मैंने ट्रैप हुआ। जबकि यहां पे हमको ट्रेड इनिशिएट करना ही नहीं चाहिए था, मैंने यहां से वेट किया था। तो मैं यहां पे एक गलतियां ये भी हुई है, लास्ट टाइम वो भी expiry में यहां पे मैंने ट्रैप हो गया। जब मार्केट इतना बड़ा वोलेटाइल है, whole day market range momentum कर रहा है, तो यहां पे ओवर trading नहीं करनी चाहिए। मैंने आप लोग को ग्रुप ग्रुप में भी सारी चीज़ें बताया था कि ओवर trading बिल्कुल करनी नहीं है। तो रीजन ये था, दो बार ट्रैप हुआ, लेकिन ओवरऑल मैंने इकतालीस हज़ार का प्रॉफिट में मैंने क्लोज किया है गाइज। आप लोग को इंस्टाग्राम पे सारे लिंक दे दिया हूं, वहां से देख सकते हैं। और बात रही फ्री TELEGRAM चैनल की, तो गाइज बिलीव नहीं करोगे, यहाँ पे मैंने समथिंग ट्वेंटी के करीब जो है मैंने आप लोग को ट्वेंटी टू थर्टी के बीच में मैंने एक सी option दिया था, आप लोग जाके देखिए। और यहाँ से ये जो है ना ट्वेंटी नहीं गाइज, ट्वेंटी नहीं, ये जो था ना फिफ्टी था, फोर्टी से फिफ्टी के बीच में मैंने समथिंग दिया था। और ये वाला स्ट्राइक प्राइस जो है ना हंड्रेड यहाँ पे हाई लगा गया था, हमारा एक सौ सात का ऐसे हाई लगा था, वन हंड्रेड सेवन का, आ, लेकिन हमारा जो टारगेट था वो हंड्रेड का था। यहाँ पे प्योरली टारगेट डन कर दिया था, फिफ्टी पॉइंट का टारगेट दिया था, एब्सोल्युटली live सब लोग के साथ किया हूं। अब इसका बेनिफिट लेने के लिए कोई चार्जेस, कोई पैसे तो है नहीं। लिंक इसी video के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से चेकआउट कीजिए। और डेली बेसिस पे, ऐसा नहीं कि एक दिन, सब दिन मैं वहां पे live अपडेट करता हूं, उसको जरूर देखिए। और वहां से बहुत लोग प्रॉफिटेबल है और प्रॉफिट बना रहे हैं, तो इसको मिस मत कीजिए। और गाइज बात रही प्रीमियम ग्रुप की, तो मैंने यहाँ पे एक कॉल इनिशिएट किया था, सेम कॉल जिसको मैंने ट्वेंटी से लिया था, और वो कॉल गाइज यहाँ से फायर हो गया था हंड्रेड के लिए। सेम कॉल मैंने प्रीमियम में भी दिया था, यहाँ पर भी मैंने एक कॉल दिया था, वो भी कॉल बहुत अच्छा मोमेंटम दिया था। यानी कि टोटल ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो दो कॉल प्रीमियम में था, दोनों सुपर फायर था। गाइज प्रीमियम में भी जुड़ने के कोई चार्जेस, कोई पैसे नहीं लगता है उन लोग के लिए जो लोग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। गाइज सिंपल सा आपको काम करना है, मेरे इसी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके अकाउंट ओपन कर लीजिए। TELEGRAM पे मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, प्रीमियम ग्रुप में लाइफ टाइम के लिए आप ऐड हो सकते हैं, जहां पे ये सारे अपडेट आपको live मार्केट के मिलते रहेंगे और कोई चार्जेस, कोई पैसे कुछ भी नहीं है, और वो लाइफ टाइम है। ये बेनिफिट जरूर ले, video के डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिया हुआ है, चेकआउट कर सकते हैं। कल के अकॉर्डिंग देखिए मार्केट हम लोग के लिए काफी बेहतरीन चीजें यहाँ पे किया है कि मार्केट एक रेंज में मोमेंटम करके यहाँ पे ब्रेकडाउन नहीं किया है, इसी रेंज में क्लोजिंग कर दिया है। तो हमारे लिए सबसे बेटर वे है, जब भी मार्केट रेंज मोमेंटम करता है तो उसी के बाद मार्केट यहाँ से मोमेंटम स्टार्ट भी करता है। जैसे हमारे लिए ये वाला जो लेवल है ऊपर का रेजिस्टेंस लेवल, ये है फोर हंड्रेड एट्टी वन, यानी कि रेंज रेजिस्टेंस है। तो जैसे फोर हंड्रेड एट्टी वन को ब्रेकआउट करता है, यहां से ग्रीन कैंडल के साथ ऊपर क्लोजिंग करना चाहिए। तो मार्केट में यहां से एक स्मॉल क्वांटिटी बाय करेंगे, टारगेट हमारा ये वाला रहेगा। अगर मार्केट यहां पे दो सौ के नीचे जाता है तो गाइज यहां भी क्वांटिटी कम ही रखेंगे, क्योंकि जिस टाइप से मार्केट मोमेंटम कर रहा है ना, ये रेंज काफी क्रिटिकल है। तो जब तक यहां पे ब्रेकडाउन देता है तो ये फॉल्स ब्रेकआउट भी दे सकता है या फॉल्स ब्रेकडाउन भी दे सकता है। तो हम लोग को इसी पे सबसे पहले फोकस करना पड़ेगा। और दूसरी बात है कि क्वांटिटी ही कम कर देंगे, जिससे कि हमारा रिस्क भी बहुत कम रहेगा। और टारगेट, पहला टारगेट तो यही रहेगा, इसके नीचे वन परसेंट हम लोग यहाँ पे टारगेट देख सकते हैं। गाइस कल तो हमारा nifty का expiry है, मैंने जो लेवल दिया था फिर से मैं बता रहा हूं, यहां पे कोई भी लेवल चेंजिंग नहीं है, आप लोग प्रीवियस डे का मार्केट के लेवल को देख सकते हैं।
मार्केट क्या किया, यहां पे ओपन हुआ, यहां पे देखिए काफी लोग यहां पे ट्रैप हुआ होगा क्योंकि nifty भी सपोर्ट कर रहा है मॉर्निंग our में, banknifty यहां पे ब्रेकडाउन नहीं किया था, इसके ऊपर ही था। इसी को देखते हुए मैंने ट्रेड लिया था और मैं ट्रैप हुआ। जनरली कभी कभी मार्केट आपको सरप्राइज करता है, जैसे कि यहां पे देखिए कोई लोग ट्रेड ली, ट्रेड लिया होगा तो उसको भी यहां पे ट्रैप किया होगा, सबका यहां पे स्टॉप लॉस गया होगा। इसके बाद मार्केट प्योरली साइडवेज हो गया। लेकिन यहां पर देखिए आपको बॉक्स strategy मैंने बताया है गाइस, बॉक्स strategy के अकॉर्डिंग जैसे यहां पे इस बॉक्स के रेंज को ब्रेकआउट किया है, यहां पे ऊपर के साइड में देखिए मार्केट वन वे मोमेंटम गया है। banknifty की तरह ये वोलाटाइल नहीं था। इसमें अगर मैंने लास्ट टाइम ट्रेड इंटर किया होता तो आज मेरा प्रॉफिट जो है ना वहां से लगभग काफी ऊपर चला गया होता, लेकिन मैंने इसमें ट्रेड किया ही नहीं। लेकिन हमको करना चाहिए, अगर मार्केट वोलाटाइल है banknifty का तो अगर वहां पे काफी रेंज मोमेंटम है तो उसमें डीके होने की चांसेस बहुत ज्यादा रहता है, जो मेरे साथ हुआ आज टू टाइम्स। लेकिन गाइज अगर आपने nifty में किया होगा तो बेहतरीन टारगेट आपको दिया होगा। अब कल के अकॉर्डिंग nifty काफी शानदार मोमेंटम यहां पे अपसाइड में लगाया है और ये वाली जो आप यहां से देख रहे हैं, देखिए डब्ल्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग जो है ना एक रेंज सपोर्ट यहां पे बोलेंगे मार्केट बनाया हुआ है। तो अभी जो क्लोजिंग है वो इक्कीस हज़ार छह सौ के करीब है। अगर market as a normal open होता है इस लेवल को ऊपर ही ब्रेकआउट कर देता है। ये टॉप का जो रेंज रेजिस्टेंस है ये है छह सौ तीस। अब इसके ऊपर ग्रीन कैंडल के साथ मार्केट क्लोजिंग कर देता है तो यहां से डायरेक्टली हम लोग एक स्मॉल क्वांटिटी बाय करेंगे। टारगेट हमारा ये दोनों रहेगा और डब्ल्यू पैटर्न बना के यहां पे ट्रिगर किया हुआ है, सिर्फ हमको रेंज रेजिस्टेंस का वेट करना है। इसको ब्रेकआउट के बाद अच्छा मोमेंटम दे सकता है, लेकिन अगर मार्केट इसी रेंज में अगेन आ जाता है, देखिए कल इससे nifty का expiry है तो थोड़ा बहुत सोच समझ के यहाँ पे काम करना होगा। और यहाँ पे इस रेंज में आ जाता है तो फिर से हम लोग को पाँच सौ के नीचे ब्रेकडाउन करने का वेट करना होगा, ट्रैप कर सकता है। भाई जैसे आप यहाँ पे सेल करते हैं तो आपको स्टॉप लॉस भी लगा के रखना पड़ेगा अपने रिस्क के अकॉर्डिंग, क्योंकि देखिए कभी भी मार्केट कुछ भी कर सकता है। जैसा आज यहाँ पे सब कुछ परफेक्ट था, आपने सेल किया होगा और मार्केट ने यहाँ पे ले लिया, तो मार्केट को जब लेना रहता है तो आपके स्टॉप लॉस या किसी डायरेक्शन को कुछ भी फॉलो नहीं करता है, वो लेके ही जाएगा। तो इस चीज को हमको समझना पड़ेगा और यहां से क्वांटिटी काफी कम रखेंगे। टारगेट हम लोग को ये दोनों देखने को मिल सकता है, लेकिन मैक्सिमम चांसेस है कि यहां से मार्केट अपसाइड में जा सकता है। गाइज stock में अगर ट्रेड आप लोग करते हो या नहीं करते हो मुझे नहीं पता, अगर करते हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ यस करके कि हाँ मैं करता हूं, तो मैं उसके बारे में कुछ बताऊंगा। कोई रिस्पॉन्स ही नहीं आता है stock के बारे में तो मुझे मजा नहीं आता है बताने में। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अगर stock का नाम हो कोई तो वो भी बताइए, डायरेक्शन बताइए कि क्या है कैसे है, मैं देखता हूं। और गाइज video पसंद आए तो video को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। Thank you so much for your love and support.